आप सभी लोगों ने जो है white hat junior का नाम तो सुना ही होगा, मुझे पूरी उम्मीद है कहीं ना कहीं सुना होगा, चाहे वो आपके सोशल मीडिया पे एड्स हो या फिर टीवी पे एड्स हो, जहां पे white hat junior जो है बड़े-बड़े दावे कर रहा था कि आप अपने बच्चे को छः साल की उम्र से कोडिंग सिखा सकते हैं और उसके वजह से आपका बच्चा जो है सिलिकॉन वैली चला जाएगा, यहाँ चला जाएगा, वहाँ चला जाएगा। इन सब के वजह से जो है पिछले महीने फटकार लगी थी, जिसमें उनको कहा गया था कि उनके कुछ एड्स को जो है यहाँ पे टेक डाउन कर दिया जाए क्योंकि वो यहाँ पे भ्रामक थे। ये सब आप जानते हैं, इसके ऊपर हमने वीडियो बनाई थी, अगर आपने नहीं देखा हो तो आई बटन पे आपको मिल जाएगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। लेकिन अब जो है एक नए विवाद में जो है white hat junior फंस गया है। फंस क्या गया है, ये न्यूज़ आई है। क्या न्यूज़ है? तो white hat junior ने जो है यहाँ पे ऐसे दो Critics के ऊपर जो है defamation case उन्होंने जो है फाइल कर दिया है, जो इनको जो है क्रिटिसाइज कर रहे थे या एक तरह से यूं भी कह ले कि इनका सच बता रहे थे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम तौहीदुर रहमान है, मैं हूं टीम next big brand से और फिर से welcome है आपका nbb news के एक और नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि white hat junior ने जो है किन दो शख्स के ऊपर जो है ये defamation case किया है और क्या है पूरी स्टोरी। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिएगा। सैटरडे इक्कीस नवंबर को यहाँ पे white hat junior के CEO और founder Karan Bajaj ने एक software engineer जिनका नाम PradeepPoonia है और जिनका जो है Twitter हैंडल वो है WhiteHatSnr, उनके ऊपर इन्होंने जो है बीस करोड़ रुपए का defamation case किया है। वहीं पे जो इसकी सुनवाई है दिल्ली हाईकोर्ट में वो मंडे यानी कि बाईस नवंबर को थी। जहां पे जो ये lawsuit फाइल किया गया है PradeepPoonia के ऊपर, उसमें ये कहा गया है कि जो उन्होंने defamatory comments किए हैं white hat junior के ऊपर, उसके वजह से जो है ये केस किया गया। जहां पे जो PradeepPoonia है उनके ऊपर infringement of the trademark, उसके बाद dissemination, dilution of the trademark, infringement of copyright, infringement of the contract और mischief, इसके साथ ही violation of the company and its employees privacy, ये सारे टर्म्स के मुताबिक जो है उनके ऊपर ये केस किया गया है। इस नोटिस में ये भी स्पेसिफाइड है कि यहाँ पे जो है जो आपका white hat junior का ऐड था जिसमें उन्होंने बताया था कि wolf gupta नाम का जो है एक बच्चा है, उन्होंने यहाँ पे गूगल में जो है जॉब पाया है और उनका जो है पैकेज कुछ वन पॉइंट टू करोड़ कुछ ऐसा था टर्म। इसी को लेकर जो है यहाँ पे PradeepPoonia जो है सितंबर से उनके ऊपर ये जो है बताया गया है कि ये सारे कमेंट्स कर रहे थे उनके ऊपर, जहाँ पे उन्होंने ये बोला था कि यहाँ पे जो है wolf gupta नाम का जो बच्चा है वो यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता। और इसके साथ ये भी बोला कि यहाँ पे जो है white hat jr ने wolf gupta का जो है यहाँ पे मर्डर कर लिया है क्योंकि वो जो एडवर्टीजमेंट वो शो कर रहे थे वहाँ पे उनको टेक डाउन करना पड़ा था। वहीं पे इस नोटिस के जाने के बाद जो है Poonia ने यहाँ पे जो भी उनके स्टेटमेंट्स थे रिलीज़ किए थे, उन्होंने यहाँ पे जो है उसके सुनी, टेक डाउन किया। लेकिन उसके बाद जो है उन्होंने एक सिस्टमैटिक और एक्सट्रीमली डिफेमेटरी अटैक जो है उनके ऊपर करना शुरू किया। उसमें ये बताया गया है जहाँ पे उन्होंने जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनलाइज्ड तरीके यहाँ पे अपनाए और ये भी बताया गया है कि बड़े ही वाइल्ड और अनफाउंड क्लेम्स जो है उन्होंने यहाँ पे किए हैं white hat junior के खिलाफ। इसके साथ ही जो defamation case है उसमें ये भी बताया गया है कि Poonia ने जो है जो भी white hat junior का इंटरनल बिजनेस कम्युनिकेशन नेटवर्क था स्लैक, उसमें जो है इन्होंने ब्रेक किया है, उसके अंदर घुस के मतलब, और वहाँ के जो कम्युनिकेशन है, जो भी कॉन्फिडेंशियल कम्युनिकेशन होती है स्टाफ के बीच में, वो जो है उन्होंने यहाँ पे चुरा लिया है, लीक कर दिया है। और जो भी पेरेंट्स और उनके बच्चों के साथ था वहाँ पे भी उन्होंने उस चीज़ को जो है पब्लिक डोमेन में पब्लिश कर दिया है। मैं बता दूँ ये जो आर्ग्यूमेंट था वो Poonia के Twitter थ्रेड के ऊपर था, जहाँ पे उन्होंने ये बताया कि जो white hat junior की ORM team है वो यहाँ पे कैसे जो नेगेटिव कमेंट्स हैं Twitter पे जो उनके खिलाफ आते हैं कंपनी के खिलाफ, उसको यहाँ पे वो लोग कैसे ट्रीट करते हैं। वहीं पे इस थ्रेड में ये भी हाईलाइट किया गया है कि जो कंपनी के जो इंटरनल कम्युनिकेशंस हैं उसमें भी जो इन्होंने जो भी एंजल इन्वेस्टर है अनिरुद्ध मालपानी और राइटर अभिषेक बख्शी जो कि मॉर्निंग सेंस है, उन्होंने जब इनके खिलाफ जो है ट्वीट किया तो किस तरह से उनके ट्वीट्स को जो है रिपोर्ट किया गया और कैसे उनको टेक डाउन वगैरह करना है, बाकी सारी चीज़ें वो इनके इंटरनल टीम के मेंबर जो है बातचीत कर रहे थे, वही उन्होंने यहाँ पे जो है सामने रख दिया था Twitter में लाकर। वहीं पे मैं बता दूं कि ये सारे जो है सारी जो डेवलपमेंट है ये तब हुई है जहाँ पे tekie जो कि एक और ऐसी ही प्लेटफॉर्म है white hat junior की, उन्होंने यहाँ पे white hat junior को अक्यूज़ किया था, जहाँ पे उन्होंने बताया कि वो लोग अनएथिकल मेथड्स यहाँ पे अपनाते हैं और वो लोग जो है यहाँ पे जो tekie का जो पढ़ाने का तरीका है उन्होंने यहाँ पे जो है उसको कॉपी किया है, उनका जो प्रोग्रामिंग प्लेटफॉर्म है वहाँ से कॉपी करके फिर ये लोग जो है उस तरीके से यूज़ कर रहे हैं, वही मॉडल जो है अपना रहे हैं। tekie के जो को founder है यहाँ पे नमन मुकुंद, उन्होंने क्लेम किया है कि white hat junior के एक एम्प्लॉय ने एक बच्चे का जो है उसको इम्पर्सोनेट किया, मतलब एक फेक आईडी बना के एक बच्चे के वो करके जो कि छठी क्लास का था, और उसने जो है tekie का एक ट्रायल क्लास लिया और इसी के हिसाब से उन्होंने देखा कि कैसे पढ़ाया जाता है और सेम मॉडल जो है उन्होंने यहाँ पे अपने white hat junior के लिए भी अपना लिया। इसके अलावा जो है यहाँ पे कुछ वक्त पहले ही जो है यहाँ पे फिर से white hat junior ने एक क्रिटिक के ऊपर इन्होंने जो है defamation case कर दिया है। वो जो है वो आपके डॉक्टर और एंजल इन्वेस्टर अनिरुद्ध मालपानी है, उनके ऊपर इन्होंने जो है ये केस ठोक दिया है। अब जो ये किस बेसिस पे किया है तो white hat junior का यहाँ पे कहना है कि उन्होंने जो है white hat junior के खिलाफ डिफेमेटरी ट्वीट्स किए हैं और यहाँ पे जो है उसके वजह से white hat junior को बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है उनके रेपुटेशन को, उसने उनके बिजनेस को। मैं आपको बता दूं कि इन सब के चलते जो है Twitter भी जो है आज काफ़ी ज़ोरों शोरों से उसमें white hat junior की चर्चा हो रही है। इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो मैंने जो चेक किया है तो यहाँ पे इंडिया में white hat junior जो है ट्रेंड कर रहा है। उसके खिलाफ मैंने जब Twitter थ्रेड खोल के देखा तो उसके खिलाफ जो है लोग तरह तरह के सवाल पूछ रहे हैं, बहुत सारे आरोप जो है उस पर लगाए जा रहे हैं। बाकी मैं बता दूं कि अब तक जो है white hat junior भी जो है यहाँ पे कई सारे जो बैकलैश है वो यहाँ पे फेस कर रहा है, चाहे वो पेरेंट्स से हो, एक्टिविस्ट से हो या फिर मीडिया से हो। यहाँ पे जो है उन्होंने Elon Musk, Tesla, Sundar Pichai, Google जैसे बड़े बड़े नामों को जो है अपने कोर्सेज के लिए एडवर्टाइज किया है, जहाँ पे इसके वजह से भी लोगों ने जो है उनको बहुत गलत बोला है कि भाई ये जो है आप लोग गलत कर रहे हैं। इसके बाद ही जो एडवर्टाइजिंग काउंसिल ऑफ इंडिया है उन्होंने भी यहाँ पे जो है काफ़ी फटकार लगाई थी पिछले महीने ही, और उन्होंने भी जो है इनके जो भी एडवर्टीजमेंट्स वगैरह है जिसमें गलत क्लेम्स है उनको टेक डाउन करने को बोला गया था। इसके अलावा मैं आपको बता दूं इस साल के शुरुआत में जो है बजाज ने जो है उन्होंने और उनके जो firm है उन्होंने बायजूस को जो है यहाँ पे ऑल कैश डील में जो है white hat junior का जो है एक बड़ा स्टेक बेचा था, जहाँ पे ये जो डील हुई थी वो 300 मिलियन डॉलर्स की हुई थी। इसके अलावा मैं बता दूं कि जो कंपनी है उनको जो बैकलैश मिल रहा है, यहाँ पे जो डॉक्टर और एंजल इन्वेस्टर अनिरुद्ध मालपानी है, उन्होंने जब लिंक्डइन पे इनको क्रिटिसाइज़ किया तो इसकी वजह से उनके लिंक्डइन अकाउंट को भी सस्पेंड करवा दिया गया। इसके साथ ही जो Poonia है जिन्होंने इनके ऊपर भी आरोप लगाए थे, उनका भी लिंक्डइन यहाँ पे सस्पेंड कर दिया गया, उनका प्रोफाइल भी। बाकी दोस्तों अगर आप हमारा ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप एक पेरेंट है या फिर आपका जो है white hat junior के साथ कोई भी एक्सपीरियंस रहा है, कुछ तरीका आप जो है शेयर कर सकते हैं। हम ज़रूर जानना चाहेंगे कि अगर आपके बच्चे ने भी वहाँ से कोई कोर्स किया है, कुछ किया है, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है, क्या सीखने को मिला है, आप कमेंट्स में बाकी बता सकते हैं। और बाकी आप जो है हमें बताइए ज़रा कमेंट्स में कि आपको क्या लगता है कि जो white hat junior जो ये सारे defamation case कर रहा है, क्या इसके वजह से उनकी रेपुटेशन में और ज़्यादा जो है धब्बे लगने वाले हैं, या फिर वो लोग जो है ऐसे जो Critics हैं उनको यहाँ पे चुप करा पाएंगे ये defamation case करके। जो भी आपके थॉट्स हैं कमेंट आप कर दीजिए। बाकी आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लोगों को भी पता चले कि भाई एक्चुअल में क्या हो रहा है। और पहली बार चैनल पे आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए next big brand को। Thanks for watching.